आधुनिक काल की पृष्ठभूमि और संक्रमण की परिस्थितियाँ जब हम इस पर दृष्टि डालते हैं तो समाज और संस्कृति की दृष्टि से, शिक्षा और ज्ञान की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण और उल्लेखनीय परिवर्तन हमें दिखाई देते हैं। किंतु इसके साथ साथ आर्थिक दृष्टि से भी उल्लेखनीय परिवर्तन पूरे देश में, पूरे देश की व्यवस्था में दिखाई देते हैं। क्योंकि अंग्रेज़ हम पर काबिज थे, मुगल काल के पश्चात अंग्रेज़ों ने पूरा शासन अपने अधीन कर लिया था। भारत का आर्थिक शोषण वह मध्यकालीन और प्राचीन भारत में तो हुआ ही, लेकिन अंग्रेज़ों के आगमन के बाद और अधिक शक्ति के साथ हुआ। हमारे जो पारंपरिक उद्योग धंधे थे, वो लगभग नष्ट प्राय कर दिए गए। ढाका की मलमल बनाने वालों के अंगूठे और हाथ काट दिए गए, इतिहास इस बात का साक्षी है। भारत से जो कच्चा माल पैदा होता था, उसको अंग्रेज़ यहाँ से ले जाने का, निर्यात करने का काम करने लगे थे। और जो अंग्रेज़ी शासन द्वारा सामान और माल तैयार किया जाता था, उसे अधिक दामों में भारत में लाकर बेचा जा रहा था। तो एक तरह से हमारी उद्योग नीति, उसके विरुद्ध ये षड्यंत्र अंग्रेज़ी सत्ता द्वारा चलाया जा रहा था। भारतीय जन सामान्य इस षड्यंत्र के कारण धीरे धीरे दरिद्र होता जा रहा था। आय के स्रोत बंद हो गए। जब उनके द्वारा निर्मित कच्चा माल यहाँ बिकने की स्थिति में नहीं रहा और उसे विदेशों में ले जाकर बेचकर शासक और शासन अपनी आय बढ़ाने लगे। भारतीय किसान गाँव छोड़ छोड़कर खेती और कृषि छोड़कर रोज़गार तलाशने के लिए शहरों की ओर निकलने लगे। ये सोची समझी अंग्रेज़ी सत्ता की एक चाल थी, षड्यंत्र था और कृषि प्रधान देश में उद्योग और व्यवसाय की जड़ें मज़बूत होने लगी थी। तो पूरी आर्थिक स्थितियों को एक तरह से चुनौती दे दी गई थी। साहित्यिक दृष्टि से, भाषाई दृष्टि से, ज्ञान विज्ञान की दृष्टि से जब हम विचार करें तो देखते हैं कि साहित्य युग की परिस्थितियों के अनुकूल धीरे धीरे परिवर्तन लेने लगा था, ढलने लगा था। भारतेंदु युग ने रीतिकालीन परंपरा की यथासंभव रक्षा तो की थी, लेकिन धीरे धीरे उस परिपाटी और पद्धति विशेष से निबद्ध होकर जो साहित्य और जो कविता लिखी जा रही थी, उसमें भी परिवर्तन होने लगा था, किया जाने लगा था। नई नई दिशाएँ उद्घाटित होने लगी थी। बहुत सी गद्य के आगमन पर नई नई गद्य विधाएँ हमारे सामने आ रही थी। ब्रजभाषा जो अखिल भारतीय स्तर पर कश्मीर से कन्याकुमारी तक कविता की भाषा बन गई थी, लालित्य की, सौंदर्य की भाषा बन गई थी, उसके साथ साथ अब धीरे धीरे खड़ी बोली का भी आह्वान किया गया और खड़ी बोली को एक सशक्त भाषा के रूप में स्थापित करने का बीड़ा उठाया गया और उसमें लेखन को प्रोत्साहित किया गया। द्विवेदी युग तक आते आते खड़ी बोली पूर्णतः स्थापित हो गई। भारतेंदु युग में ब्रजभाषा और खड़ी बोली दोनों में साहित्य सृजन हो रहा था, लेकिन द्विवेदी युग तक आते आते ब्रजभाषा का एक तरह से बहिष्कार सा होने लगा और खड़ी बोली को युद्ध स्तर पर साहित्य की भाषा बनाने की वकालत होने लगी। उसमें सरस्वती पत्रिका ने और महावीर प्रसाद द्विवेदी के संपादकत्व ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
Hindi साहित्य के आधुनिक काल में इस दृष्टि से धार्मिक परिवर्तन, राजनीतिक परिवर्तन, सामाजिक सांस्कृतिक परिवर्तन और राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय परिवर्तन दिखाई दिए। आर्थिक परिवर्तन और साहित्य की वस्तु, साहित्य के विषय, साहित्य की विधाएँ, साहित्य की भाषा, ये भी बदलने लगे। कविता की और गद्य की प्रवृत्तियों में अंतर आने लगा। परिस्थितियों का युग बोध, इन सब का प्रभाव रचनाकारों पर, उनके दर्शन और दृष्टि पर दिखाई देने लगा। परिणामतः गद्य और पद्य दोनों ही दृष्टियों से आधुनिक काल विकास का युग बन गया और उसे एक समृद्ध, संपन्न, आधुनिक साहित्य का युग माना जाने लगा। डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी ने इस संदर्भ में कहा भी है कि नवीन परिस्थितियों के संदर्भ में अपने आप का संस्कार करना ही आधुनिकता है। तो आधुनिकता क्या है कि जो युगबोध बदलता है, जो समकालीन स्थितियाँ परिस्थितियाँ बदलती हैं, उनके संदर्भ में स्वयं अपना संस्कार करना यही आधुनिकता है। तो जो रूढ़ियाँ हैं, जो त्याज्य है, उनको छोड़ते जाना और जो नवीनता और मौलिकता है, जिसमें सृजनशीलता है, उसको आत्मसात करना। इस तरह भारतेंदु युग की जो आधुनिकता, जिसकी शुरुआत हम आधुनिक युग के रूप में मानते हैं, उसके मूल में वैज्ञानिक प्रगति की भूमिका उल्लेखनीय हो गई। ज्ञान विज्ञान ने अपने पंख फैलाने शुरू कर दिए। उद्योग बहुत तेज़ी से स्थापित होने लगे। बहुत सी कंपनियाँ, फैक्ट्रियाँ ये काम करने लगी बड़े स्तर पर। इसलिए जो चहुमुखी परिवेश में परिवर्तन था वो दिखाई देने लगा। जो ईश्वरीय सत्ता के प्रति अटूट आस्था थी वह टूटने और घटने लगी। उसके अस्तित्व पर शंका पैदा होने लगी।
और भय का, क्षोभ का, असंतुष्टि का वातावरण बनता चला गया। मानव सभ्यता की प्रगति, वैभव, विलासिता और भोग वृत्ति इसमें रुझान बढ़ने लगा। यानी पाश्चात्य दर्शन जीवन शैली का वो धीरे धीरे भारतीय समाज में भी अपनी पैठ करने लगा। ईश्वरीय सत्ता अब डगमगाती हुई दिखाई देने लगी, ऐसा एक विश्वास चारों तरफ दिखने लगा। मनुष्य और तत्संबंधी समस्याओं का साहित्य के केंद्र में आकर विमर्श का विषय बनना, यह परिवर्तन भी दिखाई देने लगा। और अभिव्यक्ति के जो नए नए आधुनिक साधन थे उनका विकास होने लगा। परिणामतः भाषा साहित्य की, समाज की, संस्कृति की, विचार विनिमय की, चिंतन मनन की, विमर्श आदि की यह भाषा बदलने लगी। ब्रज और अवधी, भोजपुरी और मैथिली, ये अब व्यापक स्तर पर, बड़े स्तर पर, केंद्रीय स्तर पर साहित्य की भाषा की पदवी से वंचित होने लगी। नई भाषा के रूप में खड़ी बोली अपना आधिपत्य बनाने लगी। नए नए प्रयोग, नए नए प्रतीक बनने लगे, नए मुहावरे, नई कल्पनाएं, नए बिंब, इनका आह्वान किया जाने लगा। और गद्य के आगमन से, गद्य की विविध विधाओं के आगमन से जो परिवर्तन हुआ, उसमें भक्तिकालीन जो ब्रजभाषा में लिखित गद्य था उससे भिन्न खड़ी बोली गद्य आधुनिक युग में दिखाई देने लगा। कहीं कहीं दक्षिणी Hindi का गद्य, राजस्थानी Hindi का गद्य यह भी दिखाई देने लगा। मध्यकाल में चौरासी वैष्णवों की वार्ता, दो सौ बावन वैष्णवों की वार्ता, भाव सिंधु, नासिकेतुपाख्यान, बैताल पच्चीसी, ऐसी बहुत सारी गद्य रचनाएं हमें देखने को मिलती हैं। किंतु खड़ी बोली गद्य के विकास का प्रमाण हमें, उदाहरण हमें अंग्रेज़ी सत्ता के दौरान दिखाई देने लगा शिक्षा के विस्तार से, शासन प्रशासन में अंग्रेज़ी के बाहुल्य से, ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार से, प्रेस की स्थापना से खड़ी बोली गद्य का विकास चहुमुखी होने लगा। कलकत्ता में फोर्ट विलियम्स कॉलेज की स्थापना सन 1800 ईस्वी में हुई। लल्लू लाल सदल मिश्र, मुंशी सदासुख लाल, इंशा अल्लाह खां, ये बहुत सारे अनेक भाषाविद इस युग में उपस्थित हुए और इन्होंने खड़ी बोली Hindi में लेखन को प्रोत्साहित किया, साथ ही अंग्रेज़ी से Hindi में अनुवाद, संस्कृत से Hindi में अनुवाद, इन पर भी बल दिया। पंजाब निवासी श्रद्धाराम फिल्लोरी, राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद, राजा लक्ष्मण सिंह, लक्ष, जिन्होंने कालिदास कृत रघुवंश का, मेघदूतम का, अभिज्ञान शाकुंतलम का खड़ी बोली Hindi में, ब्रजभाषा Hindi में बहुत से अनुवाद हुए। आधुनिक काल का आरंभ अठारह सौ सत्तावन के बाद जब माना गया, जिसको हमने मंगल पांडे की प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन या क्रांति के रूप में देखा, उससे पहले का जो Hindi साहित्य है वो आदिकाल, भक्तिकाल और रीतिकाल के रूप में स्वीकार किया गया। और आधुनिक काल से पहले जो समस्त साहित्य दिखाई दिया उसमें वीरता का काव्य, भक्ति का काव्य, रीति जो एक पद्धति विशेष है उसका काव्य, नीति काव्य, प्रशस्ति काव्य, प्रेम आख्यान काव्य, संत काव्य, श्रृंगार काव्य, समाज सुधार का, प्रकृति चित्रण का, ऐसे बहुत सारी प्रवृत्तियों के काव्य दिखाई दिए। लेकिन अंग्रेज़ी सत्ता और शासन को झकझोर कर रखने वाला साहित्य जो खड़ी खड़ी बोली Hindi में और ब्रजभाषा Hindi में भी प्रचुर मात्रा में लिखा गया, वह स्वतंत्रता संग्राम का द्योतक परिचायक काव्य था। सामाजिक परिवेश, आर्थिक ढांचे को हिला देने की क्षमता, सामंतवाद और पूंजीवाद को ललकारने का सामर्थ्य और सामंतवाद का घुटने टेकने का क्रम धीरे धीरे साहित्य की दिशा बदल रही थी। प्रबुद्ध वर्ग नए सिरे से चिंतन प्रारंभ कर रहा था। साहित्य के विषय बदल रहे थे, भाषा और शिल्प बदल रहा था, प्रवृत्तियाँ बदल रही थी और अब एक तरह से नवीनीकरण, आधुनिकीकरण साहित्य में और साहित्य की विधाओं में दिखाई देने लगा था।
पारंपरिक और प्राचीन परंपराएँ, उनसे आप्लावित साहित्य का या रचनाओं का या मानसिकता का परित्याग होने लगा था। इसलिए आधुनिक काल को गद्यकाल कहते हुए और काव्य की सुदीर्घ परंपरा में खड़ी बोली के प्रवेश को स्वीकार करते हुए अब खड़ी बोली Hindi में गद्य और पद्य दोनों की एक सशक्त नींव डल गई थी। मध्यकाल में लिखा गया गद्य, जैसा मैंने कहा कि वो टीका टिप्पणी के रूप में ही रह गया था और वो ब्रजभाषा गद्य था, लेकिन आधुनिक युग में बहुत सी काव्य धाराओं और गद्य की अनेक विधाओं में जुड़ने वाला यह गद्य, खड़ी बोली गद्य, रचनाओं की बहुत लंबी सुदीर्घ भूमिकाओं के रूप में भी हमारे समक्ष आया, औपन्यासिक और नाट्य रचनाओं के रूप में भी हमारे समक्ष आया। बहुत से निबंध भी लिखे गए, बहुत सी कविताएं भी लिखी गई। इसलिए छायावादोत्तर Hindi काव्य और छायावाद पूर्व Hindi काव्य, यानी छायावाद पर्यंत Hindi काव्य, तो छायावाद तक और छायावाद के बाद जब हम देखते हैं तो भारतेंदु युगीन Hindi कविता, महावीर प्रसाद द्विवेदी युगीन Hindi कविता जिसे जागरण और सुधार काल भी कहा गया, छायावादी Hindi कविता जिसे स्वच्छंदतावादी Hindi साहित्य कहा गया, और उसके बाद छायावादोत्तर में प्रगतिवाद, प्रगतिवादी Hindi काव्य, प्रयोगवादी Hindi काव्य, नई कविता तथा अन्य में समकालीन Hindi कविता, अकविता, सहज कविता, विचार कविता, नवगीत, बीट कविता और इसी तरह सचेतन कविता आदि ये आंदोलन मुखर हो गए। इस तरह गद्य साहित्य में जो विधाएं बहुत समृद्धि के साथ प्रचुर मात्रा में हमारे समक्ष आईं, उनमें उपन्यास, कथा साहित्य के अंतर्गत कहानी और उपन्यास, लघु कथा, कथा, नई कहानी, ये भी आने लगी। नाट्य साहित्य में एकांकी नाटक, रूपांतरण, रेडियो नाटक, संवाद लेखन आदि ये आने लगे। अन्य विधाओं में रेखाचित्र, संस्मरण, संस्मरणात्मक रेखाचित्र, जीवनी, आत्मकथा, डायरी, डायरी लेखन, यात्रा वृत्तांत, आलोचना, पत्रकारिता, अनुवाद आदि विधाएं आने लगी। ऐसे हम देख सकते हैं कि Hindi साहित्य का जो आधुनिक काल था, जिसकी शुरुआत अठारह ईस्वी से सामान्यतः मानी गई थी, अब तक 150 वर्षों से अधिक का समय हो गया है। पूरे Hindi साहित्य में, Hindi साहित्य के लेखन में अगर हम दृष्टि डालें तो आधुनिक काल का साहित्य लगभग डेढ़ सौ वर्ष का हमारे समक्ष आ जाता है। इसमें प्रथम कालखंड के रूप में हम भारतेंदु युगीन Hindi काव्य उस पर चर्चा करते हैं। भारतेंदु युगीन Hindi कविता का जन्म भारतेंदु हरिश्चंद्र के जन्म के साथ जुड़ा हुआ है। 1850 ईस्वी में हम उसे देख सकते हैं। 1861 में केवल 11 वर्ष की अवस्था में भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अपनी कविता लेखन कला से Hindi जगत को, साहित्य जगत को अवगत कराया था और अपनी विशिष्ट पहचान बनाई थी। अठारह में अर्थात 18 वर्ष की अवस्था में भारतेंदु ने कवि वचन सुधा पत्रिका का प्रकाशन किया था। इस पत्रिका ने नवयुग की चेतना का प्रचार प्रसार किया। भारतेंदु ने कवियों की एक मंडली बनाई जिसके प्रेरणा स्रोत वे स्वयं थे और Hindi जगत में भारतेंदु मंडल के कवियों के रूप में उन सबको प्रसिद्धि मिली। भारतेंदु युग के कवियों ने जनता की, विशेष रूप से मध्यम वर्ग की, गरीबों की सांस्कृतिक चेतना का विकास किया। विषय और शिल्प की दृष्टि से भारतेंदु युग के कवियों ने ब्रजभाषा काव्य की परंपराओं का अनुगमन किया। किंतु अपने देशकाल के सामाजिक स्पंदन और जातीय जागरण से वो आंदोलित हुए। उन्होंने देश की दरिद्रता, सामाजिक दुर्दशा, पराधीनता, अंग्रेजों अंग्रेज़ों द्वारा किए गए शोषण, कूटनीतियाँ, इन सब के विरुद्ध अलग अलग साहित्यिक विधाओं के साथ आवाज़ उठाई, कविता में भी, गद्य में भी। इसलिए भारतेंदु युग को आधुनिक काल का, आधुनिक युग का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। प्रवृत्तियों की दृष्टि से इसे मध्यकाल तथा आधुनिक युग का संधि काल भी कहा जा सकता है, इसलिए हमने संक्रमण काल के रूप में उसकी चर्चा की है। पद्य के क्षेत्र में इस युग के कवियों का पुरानी परंपराओं के प्रति आग्रह बना रहा और दूसरी तरफ़ नवयुग का आह्वान भी किया जाता रहा, इसीलिए संक्रमण काल था। रीतिकालीन श्रृंगारी परंपरा को भी आत्मसात किया गया, अपनाया गया और दूसरी तरफ़ समाज सुधार हेतु अनेक सामाजिक विषयों और मुद्दों को भी अपनाया गया।
आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने तो लिखा भी कि प्राचीन और नवीन के संधिकाल में जैसा शीतल और प्रभावी कला का संचार अपेक्षित था, वैसी ही शीतल कला के साथ भारतेंदु का उदय हुआ, इसमें कोई संदेह नहीं। अंग्रेज़ी राज्य की स्थापना, पाश्चात्य ज्ञान विज्ञान का प्रचार प्रसार और देश में आधुनिक विवेक और आत्मसम्मान के भाव का उदय, यह इस युग की बड़ी विशेषताएँ थी। धीरे धीरे प्राचीन सामाजिक रूढ़ियाँ, कुरीतियाँ, इनके प्रति विक्षोभ होने लगा, इन्हें छोड़ने की वकालत होने लगी, जातीय पराधीनता के प्रति विद्रोह की भावना मुखर होने लगी। इस माहौल में, इस परिवेश में, इस युगबोध में भारतेंदु और उनके मंडल के कवियों ने Hindi काव्य और साहित्य को, गद्य विधाओं को नई नई दिशाएँ प्रदान करने का उल्लेखनीय कार्य किया। इस युग के प्रमुख कवियों में अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध, बद्रीनाथ चौधरी, प्रेमघन, अंबिका दत्त व्यास, प्रताप नारायण मिश्र, बालमुकुंद गुप्त, राधा कृष्ण दास, ठाकुर जगमोहन सिंह, जगन्नाथ दास रत्नाकर, गंगा प्रसाद शुक्ल सनई आदि, इन सब का नाम लिया जा सकता है। प्रिय प्रवास जैसी रचना इसी युग में हम देखते हैं और अन्य बहुत सी महत्वपूर्ण रचनाओं का यह युग माना गया। भारतेंदु युग के काव्य की प्रमुख प्रवृत्तियों में राष्ट्रीयता की भावना और देश प्रेम की भावना, सामाजिक जागरण की भावना, जनजागृति, प्राचीनता और नवीनता का समन्वय उसकी भावना कहीं कहीं श्रृंगारिकता की भावना, प्रकृति चित्रण, व्यंग्यात्मकता, अनुदित रचनाओं का सृजन, ये सब भी देखने को मिलता है। इस तरह राष्ट्रीयता की भावना और देश प्रेम के संदर्भ में जब हम दृष्टि डालते हैं तो इस युग के कवियों में राष्ट्रीयता और देश प्रेम की भावना का प्राबल्य दिखाई देता है। क्षेत्रीयता से ऊपर उठकर कवि संपूर्ण राष्ट्र की बात करने लगते हैं। हमारो उत्तर भारत देश तथा अन्य भूमि भारत सब रतनन की उपजावनी जैसी पंक्तियाँ इसका प्रमाण है। इस तरह बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन की आनंद अरुणोदय, भारत बधाई, हार्दिक हर्षादर्श, स्वागत ऐसी बहुत सी रचनाएँ हमें देखने को मिलती हैं। प्रताप नारायण मिश्र की महापर्व, नया संबत ऐसी महत्वपूर्ण रचनाएँ, अंबिका दत्त व्यास की देव पुरुष हृदय, ये सभी कवि मिलकर नए शासन का स्वागत भी कर रहे हैं, उनसे संबद्ध आनंद अवसरों पर हर्ष भी प्रकट कर रहे हैं तथा दुख के अवसरों पर दुख या शोक के गीत भी लिख रहे हैं। विक्टोरिया की शक्ति और वैभव की प्रशंसा में बहुत से कवियों ने उस समय गीत लिखे। विक्टोरिया के कारण अनाथ भारत को सनाथ हो जाने की अनुभूतियों से भी कवि गुजरे। किए सरनपथ भोली भारत की प्रजा अनाथन। रानी विक्टोरिया के शासन के प्रति आभार भी प्रकट किया। देश के अतीत गौरव का इन कवियों ने खुलकर सम्मान भी किया। आत्मबल को खो चुकी वो जनता, वो भारतीय समुदाय, उसमें राष्ट्रीयता की भावना का संचार किया। कवि राधा कृष्ण दास तो भारत के विगत गौरव का स्मरण करते हुए यहाँ तक कहते हैं, कहाँ परीक्षित, कहाँ जन्मेजय, कहाँ विक्रम, कहाँ भोज, नंद वंश कहाँ, चंद्रगुप्त कहाँ, हाय कहाँ वह ओज। अंग्रेज़ों की अत्याचारपूर्ण, स्वार्थपूर्ण नीति का पर्दाफाश किया, कवि मुखर हो गए। भारत की पतन अवस्था और आर्थिक विपन्नता को देखकर उनमें क्षोभ उत्पन्न हुआ। भारतेंदु अंग्रेज़ों की कूटनीति का पर्दाफाश करते हुए भीतर भीतर सब रस चूसें, बाहर से तन मन धन मूसें, जाहिर बातन में अति तेज, क्यों सखी, साजन? नहीं, अंग्रेज़। इस तरह की कविता, मुकरियाँ, पहेलियाँ और अधोगति और दुर्दशा पर क्षोभ व्यक्त करते हुए यहाँ तक लिखा, आतुर सब मिली रोबहूं भाई, हा हा, भारत दुर्दशा देखी न जाई। भारतेंदु पतनावस्था से देश को उबारने के लिए ईश्वर से प्रार्थना भी करते हैं। नील देवी नाटक में राष्ट्र की रक्षा का संकल्प भी दोहराते हैं। कहाँ करुणानिधि केशव सोए, जानत नाही अनेक जतन करी भारतवासी रोए। ये कवि ईश्वर को भी आह्वान करता है। इस तरह सामाजिक जागरण, सामाजिक कुरीतियों के विरुद्ध समाज सुधार का संकल्प लेकर आगे बढ़ने का सपना, अंधविश्वासों का विद्रोह, धार्मिक कट्टरता से मुक्त होने का आग्रह, ये सभी उद्देश्य Brahmo Samaj, Arya Samaj, Ramakrishna Mission, Theosophical Society, इन सबने मिलकर आंदोलनों के साथ जुड़कर काम किया। कह सकते हैं कि समाज सुधारकों ने राष्ट्र गौरव का गान गाया, दुर्दशा के चित्र अंकित किए, जन जागरण का बिगुल बजाया और सामाजिक सांस्कृतिक बीड़े को उठाते हुए देश के सामने जो चुनौतियाँ थी, जो समस्याएँ थीं, जिसमें स्त्री शिक्षा, वर्ण भेद का त्याग, अनमेल विवाह, बाल विवाह का निषेध, छुआछूत के विरुद्ध अभियान, ऐसे बहुत से संकल्प थे जो इस युग के रचनाकारों ने अपना लिए थे। और भारत दुर्दशा जैसे नाटक में गीत की बात हो या मंचन आदि के माध्यम से इस तरह के संकल्पों को दोहराने की बात हो, जाति अनेकन करी नीच अरु ऊंच बनाए, खान पान संबंध सबन सो बरज छुड़ाए। बाल बोधनी पत्रिका का प्रकाशन हो, स्त्रियों की शिक्षा का समर्थन हो, बाल विवाह का विरोध हो, इन सब पर निज धर्म भली विधि जाने, निज गौरव पहचाने, स्त्रीगण को विधा विपा, विपदा देवें, करी पतिव्रता यश लेवें। झूठी यह गुलाब की लाली धोवत ही मिट जाए, बाल विवाह की रीत मिटाओ, रहे लाल मुँह छाए। इस तरह मित्रों हम देख सकते हैं कि विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार पर भी बल दिया गया, पैदन विदेश चली जात यह अति ख्वारी, और आर्थिक स्थिति की हीनता पर भी रोष प्रकट किया गया। कुल मिलाकर जो भी सामाजिक चुनौतियाँ, समस्याएँ आदि थीं, उन सबको भारतेंदु युग में कवियों ने, गद्यकारों ने बहुत ही शिद्दत के साथ, मजबूती के साथ अपनी अभिव्यक्ति कला से जोड़ा और वास्तव में आधुनिक काल का प्रवेश द्वार बनकर भारतेंदु युग हमारे सामने आया। तो इस विषय को यहीं विराम देते हैं। नए विषय के साथ फिर आपके समक्ष उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए। नमस्कार।